सास बहू में हंगामा, घर आए शकुनी मामा। सुबह सुबह सास अपने भाई को फ़ोन लगाती है।
हेलो? अरे किधर है तू? बहन की कोई खबर नहीं लेगा? यहाँ मेरी सारी सत्ता लूट रही है धीरे धीरे करके।
अरे क्या हुआ दीदी? सुबह सुबह ये रुदाली क्यों शुरू कर दी? ऐसा क्या पहाड़ा टूटा है?
अरे तेरे धर्मराज ससुर ने तिजोरी की चाबी बहू को दे दी है। पैसों का हिसाब भी उसी के पास रहता है। सिर्फ़ तिजोरी की ही नहीं, बेटे की चाबी भी उसी के पास है। अब उसी की बात सुनता है। अरे जल्दी से आ जाना, वरना तेरी बहन कंगाल हो जाएगी भाई।
अरे बहन श्री, रहो टेंशन फ्री, आ रहा हूँ मैं तेरी बहू का पासा पलटने।
अगले ही दिन मामा घर में आ टपकते हैं। अरे मामा जी, पाए लागू।
बहू पाँव छू के पैरों के नीचे की ज़मीन खींचना तो कोई तुमसे सीखे।
हाँ? क्या मतलब मामा जी?
अरे तुमने अपनी सास के पाँव छुए और पूरे घर की सत्ता हड़प ली।
साले!
हैं?
साहब, साले साहब, कब आए आप?
<laughs> आ तो चालीस साल पहले गया था।
तुम्हारा दिमाग कुछ ज़्यादा ही चलता है और ज़ुबान भी। खैर, तुम्हारी बहन पे गए हो ना, <laughs> इसीलिए।
जीजा जी आप काफ़ी मज़ा क्या हो गए।
वैसे बहू ने घर की सत्ता हड़पी नहीं है, उसको दी गई है। वो गुणी है, समझदार है और उत्साही भी है।
हम्म, एक किताब ही लिख दीजिए ना अपनी बहू की तारीफ़ में जीजा जी।
तभी सास वहाँ आ जाती है।
अरे भाई, मेरे भाई आ गया तू, आजा आजा आजा, तेरे लिए पकवान बनाए हैं मैंने। हाँ हाँ साले साहब खाइए, आपके घर में तो मिलते नहीं होंगे पकवान।
क्या मतलब?
<laughs> मतलब आपके घर में आपकी बहन थोड़ी ना रहती है, उनके हाथ के पकवान थोड़ी ना मिलते होंगे, यही कह रहे थे ना ससुर जी।
हाँ बहू, यही यही कह रहा था मैं।
सास अपने भाई को अंदर ले जाती है और कहती है,
ये हलवा खा के कुछ जलवा दिखा दे भाई।
हम्म, लूडो।
अरे हाँ हाँ लूडो भी खेल लेना। पहले बहू के हाथ से सत्ता लेने की कोई तरकीब ढूंढो।
लूडो खेलेंगे जो जीतेगा सत्ता उसकी।
अरे पर मुझे तो खेलना ही नहीं आता।
तू बस चाल चलना, पासे तो मैं फेंकूँगा और मेरे हाथ से फेंका गया पासा मेरी मर्ज़ी के खिलाफ नहीं आता।
अरे लेकिन तेरे जीजाजी रहेंगे तो ये काम कैसे होगा?
हम्म हर रविवार जीजाजी शाम को अपने दोस्तों के साथ बैठने जाते हैं। वहाँ उनकी महफिल जमेगी और यहाँ बहू के महफिल उजड़ जाएगी। <laughs>
अरे एक नंबर का कमीना है तू।
जैसी दुनिया वैसे हम बहना।
रविवार की रात सास, बहू, बेटा और सास का भाई एक साथ बैठे हुए होते हैं।
अरे थोड़ा मनोरंजन हो जाए तो मज़ा आ जाए।
हाँ हाँ लूडो खेलते हैं।
अरे वाह, बहुत अच्छा आइडिया है।
हाँ हाँ हम चार लोग हैं, आराम से खेल सकते हैं।
लूडो एक ऐसा खेल है जो खेलने से ज़्यादा देखने में मज़ा आता है। तो भांजे तुम और हम बस देखेंगे।
यानी सास और बहू में होगा मुकाबला।
आ जाओ, देखते हैं किसमें कितना है दम। खेल होता है शुरू। पहली बाजी बहू जीत जाती है। क्यों सासू माँ, कैसी रही?
अरे एक ही खेल जीती है, इतना घमंड ना कर।
खेली तो तुम बहुत अच्छा हो बहू, लेकिन ऐसे फीके फीके खेलने में मज़ा नहीं आ रहा। कुछ दांव पे ना लगे तो क्या मतलब?
ठीक है। आ, आप जो कहेंगे मैं दांव पर लगा दूँगी।
हम्म, वादा करो खेल छोड़ के भागना मत।
अरे हाँ मामा जी पक्की बात।
आ, क्योंकि मेरी बहना कच्ची खिलाड़ी है तो उसकी तरफ़ से पास से मैं फेंकूँगा।
<laughs> बुढ़ापे में तो वैसे भी हाथ काँप रहे हैं पास ही क्या फेंकेंगी सासू माँ? बहू को पता नहीं था कि मामा के फेंके पासे हमेशा सही बैठते हैं। वो बस पहली बाजी जीत के खुद को चैंपियन समझ रही थी।
अगर मैं हार गई तो बहू को अपने पुराने गहने दे दूँगी, और अगर बहू हार गई तो तिजोरी की चाबी और घर के पैसों के हिसाब की ज़िम्मेदारी वापस मेरे हाथ में दे देगी।
हाँ हाँ मंजूर है मुझे।
अरे रुको तो थोड़ा सोच समझ के।
अरे सोच लिया और समझ भी लिया। दूसरी बाजी शुरू होती है। मामा के फेंके एक भी पासे उनकी मर्ज़ी के खिलाफ नहीं जाते। बहू को पसीना आ जाता है, पर सास को टक्कर नहीं दे पाती। आखिरी गोटी के घर में जाने के लिए सास को एक नंबर चाहिए, जबकि बहू एक बार भी घर में नहीं पहुँची है।
अरे क्यों बहू, अब कैसी रही?
ये गोटी अंदर जाएगी और तिजोरी की चाबी बाहर आएगी। <laughs>
मैंने बोला था तुमसे कि मामा से पंगा मत लो।
मुझे क्या पता था कि ये मामा नहीं, मामा शकुनी है। मामा पासा फेंकता है और सास जीत जाती है और घर की सत्ता वापस सास के हाथ में आ जाती है। बहू रोने लगती है। इतने में ही वहां ससुर जी आ जाते हैं।
अरे रो क्यों रही हो बहू?
क्योंकि मामा ने मुझे मामू बना दिया।